Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करता हूं कि यार आप सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि गाइस आप सब जानते हैं कि कल ही मैंने आपको war 2 की ऑफिशियल अपडेट दी थी कि नेक्स्ट वीक 23 ऑफ फरवरी को hrithik roshan war 2 की शूट को ज्वाइन करने जा रहे हैं और उनका एंट्री सीक्वेंस शूट किया जाएगा। Now guys कल इतनी ही अपडेट थी, लेकिन आज war 2 को लेकर जो अपडेट्स आई हैं भाई साहब, स्पेशली एनटीआर को लेकर, एनटीआर को लेकर काफी कमाल की अपडेट्स आई हैं। और मैं जब अपडेट्स देख रहा था ना अभी, तो मैं गाइस माइंड में यही सोच रहा था कि यार नॉर्मल क्या होता है कि जितनी बड़ी फिल्म हो उसकी release date के लगभग एक दो या तीन महीने पहले ऐसी बड़ी-बड़ी अपडेट्स आना सामने आना स्टार्ट होती हैं। बट भाई war 2 अभी इसको आने में साल से भी ज्यादा टाइम है, शूटिंग स्टार्ट नहीं हुई है, तो भाई अभी से इसकी इतनी डेंजरस अपडेट है, तो जब ये फिल्म आएगी तो क्या होगा? तो अभी मैं आपको अपडेट्स बताता हूं, आप लोग भी कहेंगे कि भाई this is something else, यानी कि YRF Spy Universe की सबसे यूनिक फिल्म होने जा रही है। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट सवाल जो बहुत से भाई लोग पूछ रहे हैं कि भाई साहब अभी tiger 3 में आपको पता है, अम, थी तो सलमान खान की फिल्म, लेकिन शाहरुख खान भी थे, hrithik roshan भी थे, तो बहुत से भाइयों का सवाल है कि क्या war 2 के अंदर हमें सलमान एंड शाहरुख देखने को मिलेंगे या नहीं, ये भी मैं आपको बताने वाला हूं, तो मजा आने वाला है भाई साहब। लेकिन वीडियो को लाइक कर दो जितने भी भाई लोग दोस्त देख रहे हैं। तो सबसे पहले भाई मैं आपको एनटीआर की अपडेट देता चलो। अपडेट के अकॉर्डिंग अप्रैल के एंड में, यस अप्रैल के एंड में भाई एनटीआर war 2 की शूट को ज्वाइन करेंगे। नोट that अप्रैल तक भाई साहब एनटीआर देवरा की शूटिंग को कंप्लीटली रैप अप कर देंगे। हम बात करें अपडेट की, अप्रैल के एंड में भाई साहब एनटीआर ज्वाइन करेंगे war 2 को। एंड जो अपडेट्स हैं उसके अकॉर्डिंग जिस तरह से hrithik roshan का अभी एंट्री सीक्वेंस भाई साहब शूट किया जाएगा, उसी तरह का एनटीआर का भी भाई एंट्री सीक्वेंस है। अयान मुखर्जी एंट्री सीक्वेंसेस पे बहुत ज्यादा टाइम लगा रहे हैं। इवन के भाई आज से पहले क्या होता था कि एंट्री सीक्वेंस को लेकर प्रॉपर स्केड्यूल नहीं होते थे, यानी कि एक स्केड्यूल रखा, उसमें स-, जो एंट्री होती किसी भी हीरो की वो भी कवर कर ली, बाकी भी सीक्वेंस कवर कर लिया। लेकिन यहां पर director Ayan Mukherjee entry sequence अलग शूट कर रहे हैं। अभी next week twenty third of February को hrithik roshan जो शूट ज्वाइन करेंगे वो एंट्री सीक्वेंस का होगा। फिर अप्रैल के एंड में जब भाई साहब एनटीआर ज्वाइन करेंगे तो एनटीआर का, अ, एंट्री सीक्वेंस शूट होगा। शूट किस तरह से होगा जरा वो भी देखें। 9 दिन का गाइस ये स्केड्यूल होने वाला है। इस स्केड्यूल के अंदर hrithik roshan एंड एनटीआर दोनों शूट करेंगे और भाई साहब ये फाइट होगी हैंड कॉम्बैट, मतलब कि हाथों वगैरह से ये फाइट करेंगे। और इसी फाइट के अंदर ये लोग ना, अ, जूनियर एनटीआर का ना, अ, एंट्री करवाएंगे। सो मैं इसके लिए बड़ा एक्साइटेड हूं कि देखो एंट्री कैसे करवा रहे हैं, फाइट वो भी भाई साहब hrithik roshan के साथ। तो ये बहुत ही गाइस कुछ बाप लेवल होने जा रहा है जिसका बेसब्री के साथ वेट है। इतना नहीं, जो भाई साहब इसके नेक्स्ट अपडेट है वो ये है कि भाई कुछ सीक्वेंस अभी मुंबई में शूट किए जाएंगे इस फिल्म के, उसके बाद ज्यादा फिल्म ये इंटरनेशनल लेवल पर शूट की जाएगी। और वैसे भी ऑलरेडी इस फिल्म की जो शूटिंग हुई है वो इंटरनेशनल लेवल पर हो चुकी है भाई साहब, यूएई, अबू धाबी वगैरह में हुई है, स्पेन वगैरह में हुई है, कुछ भाई साहब चेस सीक्वेंस शूट किए गए हैं। यानी कि ये मैं आपको इस वजह से बता रहा हूं कि अयान मुखर्जी हैं बहुत तेज, उनको पता है कि जिस चीज पर बहुत ज्यादा टाइम लगता है वो पहले वो कवर अप करते जा रहे हैं। सेम पुष्पा के मेकर्स की तरह, पुष्पा के मेकर्स ने भी जो बड़ी बड़ी हाईली वीएफएक्स शॉट्स थी उनको पहले ही कवर कर लिया, तो ये एक बड़ा अच्छा स्टेप होता है। ये तो गाइस अपडेट हो गई भाई साहब ओवरऑल जो शूट वगैरह चल रहा है। अब आ जाते हैं डेंजरस अपडेट्स की तरफ। डेंजरस अपडेट, इस अपडेट को गाइस फिलहाल आपने र्यूमर मान के चलना है। ये अपडेट ना मुझे पिछले एक दो महीने से मिल रखी है, बट मैंने आपको बताई नहीं। रीजन ये है कि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये ट्रू है या फॉल्स, लेकिन अभी ये बहुत ज्यादा शो हो रही है, बहुत लोग इस पर बात कर रहे हैं, तो मैंने कहा आपको मैं बता देता हूं। ये जो YRF Spy Universe है इसके अंदर आपको पता है फिलहाल तीन मेन हीरो हैं, सलमान खान है, शाहरुख खान है, hrithik roshan है। Now guys आपको पता होना चाहिए कि इस तरह की जो भी स्पाई यूनिवर्स की फिल्म होती है इसके बैकग्राउंड पे एक तगड़ा विलन होता है। जैसे अगर मैं एवेंजर्स की बात करूं तो, तो एवेंजर्स एंड गेम आने तक थनोस एक मेन विलन था जो कि लास्ट में आया था। पहले वो अपने जासूस जो भी होते थे वो क्या पता नहीं भेजता रहता था, लेकिन Avenger Infinity War Endgame में वो भाई सब खुद आया था। That's why अभी जो अपडेट है उसके अकॉर्डिंग NTR YRF का मेन विलन है। Yes guys, YRF Spy Universe की जो मूवीज होने वाली हैं उसके अंदर NTR मेन विलन का रोल प्ले करने वाले हैं। यानी कि war 2 में अगर मैं ये बोलूं कि अभी जो अपडेट्स हैं उनके अकॉर्डिंग war 2 में NTR मरेंगे नहीं। यस मेरा भाई, यानी कि नॉर्मली क्या होता है कि जब दो बड़े सुपरस्टार्स की फिल्म होती है, जो ऑपोजिट होता है विलन के रोल में, वो एंड पे मर जाता है ना। यही भाई साहब रोम हमने देखते आए हैं, लेकिन war 2 के अंदर NTR मरेंगे नहीं। अब ये क्या होगा ये तो जब भाई साहब फिल्म आएगी तभी पता चलेगा। तो ये इस फिल्म के मेन विलन हैं जिनको भाई साहब अभी war 2 में इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा। अब गाइस अगर ऐसा है तो भाई खुद देखो कि NTR का रोल कैसा होने वाला है। यानी कि मेन विलन शाहरुख, सलमान, hrithik के सामने NTR। ओ भाई सुनकर भी गूज़बम्स आते हैं कि ये क्या ये लोग करने वाले हैं। तो जब आएगा ये तो फिर ही क्या ही अलग लेवल का होने वाला है। मैं इसके लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूं। इवन के न्यूज ये भी है कि भाई सलमान एंड शाहरुख हमें war 2 में देखने को मिलेंगे, बट मेरे पास जो बहुत मेरे तगड़े सोर्स है, ऑफिशियल जो सोर्स है, उनसे मतलब कि उनकी तरफ से अपडेट है और उनके अकॉर्डिंग war 2 में NTR hrithik roshan होंगे, ना शाहरुख खान है ना सलमान खान है, दिस इज ऑफिशियल। लेकिन फिर मैं जब एक और साइड पे देखता हूं तो मुझे पॉसिबल भी लगता है। उसकी रीजन, अभी टाइगर 3 के अंदर hrithik roshan नहीं थे मेरा भाई। यस, यानी कि अभी टाइगर 3 समझो कि आने वाली थी तो आने से 10-15 दिन या 20 दिन पहले शूट किया गया था। 10-15-20 दिन पहले शूट करके एडिट करके वो सारा भाई साहब टाइगर 3 के एंड पे डाला गया था। तो मतलब कि अगर वाईआरएफ 10 दिन पहले hrithik roshan को डाल सकता है तो वो भाई सलमान एंड शाहरुख को क्यों नहीं war 2 में एंट्री करा सकता। और मुझे पर्सनली लगता है कि टाइगर 3 का जो रिस्पॉन्स मिला है ना, क्योंकि गाइस देखो वाईआरएफ भी ये सोचकर बैठा था, हम सारे भी सोचकर बैठे थे कि टाइगर 3 1000 करोड़ वाली फिल्म है। वाईआरएफ, अ, पठान के बाद अब भाई साहब YRF Spy Universe की जो भी बड़ी फिल्म आएगी वो 1000 करोड़ को टच करेगी, लेकिन उसने नहीं किया, 1000 करोड़ के हाफ जितना भी नहीं गई। तो भाई अब उसके बाद वाईआरएफ का ये कदम जरूर होगा कि वो कुछ बड़ा करे, तो कुछ बड़ा करने के लिए इन हीरोज की एंट्री तो करानी पड़ेगी, लेकिन इसके ऑपोजिट वो एनटीआर को कितना तगड़ा विलन बनाता है ये देखना इंपॉर्टेंट होगा। भाई मतलब कि अपडेट्स तो बड़ी तगड़ी हैं और वैसे भी अपडेट्स भी तगड़ी, और, अ, टाइगर 3 के लास्ट पर भी वो जो एनटीआर को hrithik roshan को बोल होता है कि शैतान के साथ रहते रहते कहीं तुम खुद भी शैतान ना बन जाता, बड़ी पावरफुल लाइंस थी। तो शैतान किस वे से बोला है, एनटीआर का क्या रोल है, ये देखना इंपॉर्टेंट होगा। मैं इसके लिए बहुत एक्साइटेड हूं और अगर ये एनटीआर को एक बहुत बाप लेवल विलन बनाने में कामयाब हो गए तो बहुत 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 मजे की टक्कर होने वाली है। तो गाइस शूट इसका नेक्स्ट वीक से स्टार्ट है और ऋतिक और एनटीआर को भी भाई साहब उसी तरह का बाप लेवल एंट्री सीक्वेंस मिलेगा जो कि hrithik roshan को मिलेगा, और यही चीज सबसे अच्छी है। सो, मजा आने वाला है। आप लोग war 2 को लेकर कितने ज्यादा एक्साइटेड हो नीचे जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। होप सबको वीडियो पसंद है तो पसंद वीडियो को लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना और अगली आने वाली वीडियो का ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.